तो आज की इस वीडियो में हम लोग T S Eliot की एक फेमस पोएम पढ़ेंगे जिसका नाम है the hollow man. इससे पहले भी मैं एक सेक्शन पर इस पर वीडियो बना चुका हूं। आज की इस वीडियो में हम लोग तीन सेक्शन को डिस्कस करेंगे। बड़ी कमाल की पोएम होने वाली है। शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
मैं पोएम पढ़ना शुरू करता हूँ, आपको समझ में आ जाएगी। We are the hollow man, we are the stuffed man, leaning together, headpiece filled with straw, alas. ये जो फर्स्ट लाइन है इसके अंदर पोएट कह रहे हैं कि हम लोग खाली लोग हैं, हम लोग ऐसे ग्रुप का पार्ट हैं जो लोग बिल्कुल खाली हैं, उनके अंदर कुछ नहीं है, सिर्फ भूसा भरा पड़ा है। स्टफ्ड मैन का मतलब भूसा भरा पड़ा है, हमारे दिमागों में भी भूसा भरा पड़ा है। Head piece filled with straw का मतलब है हमारे दिमागों में भूसा भरा पड़ा है। आपने स्केयर क्रो को देखा है कभी, जिसके अंदर घास भरी पड़ी रहती है और खेतों में उसको लगाया जाता है ताकि कौवे और दूसरे जानवर, मतलब दूसरे पंछी पक्षी फसलों को नुकसान ना पहुंचाए। वैसे ही है मॉडर्न मैन, यहाँ पर T S Eliot बोलते हैं, सेम उस स्केयर क्रो की तरह है। यहाँ पर ये जो वर्ड है लीनिंग टुगेदर, इसका मतलब ये है कि जैसे घास के पुतले एक दूसरे के ऊपर झुके रहते हैं, वैसे आज हम लोग भी एक दूसरे के ऊपर झुके हुए हैं, हमारी अपनी कोई पहचान नहीं है, इंडिविजुअल पहचान नहीं है। और एंड में T S Eliot बोलते हैं अलास, इसका मतलब ये है कि वो खुश नहीं है इस चीज़ से, बहुत दुखी है वो। यहाँ पर इन लाइन से T S Eliot का कहने का मतलब क्या है, किस जनरेशन को वो स्टफ्ड बोल रहे हैं? पोस्ट वर्ल्ड वॉर जनरेशन, यानी ये जो पोएम लिखी गई है ये वर्ल्ड वॉर के बाद की लिखी हुई पोएम है। मतलब एक ऐसी जनरेशन हो गए हम लोग जो एक दूसरे को मारने से पीछे नहीं हटती, हम लोगों के पास सोचने की शक्ति खत्म हो गई है। और आगे बोलते हैं और dried voices when we whisper together, कि जब हम लोग बातें करते हैं तो हमारी जो आवाज़ है वो ड्राई हो चुकी है। ये जो बातें हम लोग करते हैं एक दूसरे से, वो बातें बहुत ही क्वाइट है, मीनिंगलेस है, कोई मतलब नहीं है उन बातों का। जैसे as wind and dry grass और rats feet over broken glass. देखो यहाँ पर T S Eliot ने ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव का यूज़ किया है, विंड एंड ड्राई ग्रास यानी सूखी घास के ऊपर चलती हुई हवा और चूहे के पैरों के निशान ओवर ब्रोकन ग्लासेस, यानी जितनी ये चीज़ें मीनिंगलेस है ना, उतनी ही हमारी बातें मीनिंगलेस हैं। अब आगे इलियट क्या बोलते हैं, shape without form, shade without colour, paralysed force, gesture without motion. इन लाइनों का मतलब ये है कि हम लोगों में हर उस चीज़ की कमी है जो हमारे अंदर होनी चाहिए। We are shapeless, colourless, paralysed, और बिना मोशन के ही हम लोग जेस्चर्स देते हैं। अब आगे T S Eliot क्या बोलते हैं, those who have crossed with direct eyes to death other kingdom, remember us. वो लोग जो इस दुनिया से जा चुके हैं, और वो ऐसे ही दुनिया से नहीं चले गए, बल्कि लड़कर गए, कुछ हीरोइक चीज़ें करके गए, अपनी लाइफ को किसी एक्शन में लगाकर किसी पर्पस के लिए पूरा करके गए, डेथ के दूसरे किंगडम में क्रॉस करके। T S Eliot उनको बोलते हैं, उन लोगों को जो डेथ के दूसरे किंगडम में चले गए, कि हमें वो लोग कैसे याद करते होंगे।
हमको याद करो कि हम में इतनी पावर नहीं है कि तुम्हारी तरह हम लोग इस तरीके से किसी एक्शन को लेकर, किसी पर्पस को लेकर खुद को साबित करने के लिए अपनी जान दे दें। If at all not as lost violent souls, मतलब हम लोग तुम्हारी तरह वायलेंट सोल्स नहीं हैं, हम लोग कुछ भी करने के लायक नहीं है, हम लोग स्टफ्ड है, अंदर से भूसा भरा पड़ा है हमारे अंदर, लाइफ का कोई पर्पस नहीं है। तुम लोगों को तो इसलिए याद किया जाता है क्योंकि तुम्हारे अंदर एक पर्पस था ज़िंदगी को लेकर कि तुम्हें ज़िंदगी में ये करना है। हमारे पास तो कोई पर्पस ही नहीं है, we are hollow man, stuffed man, हम तो भरे पड़े अंदर से, हम लोगों के पास में सोचने की शक्ति नहीं है, पर्पस क्या होगा। दोस्तों यहाँ पर टी एस एलियट ने दांते के पुराने वर्क का रेफरेंस लिया है। यहाँ पर ये डेथ की अदर वैली या डेथ का other kingdom. T S Eliot अगर किसी वर्क का रेफरेंस ले रहे हैं, पैराडाइज लॉस्ट का या फिर दांते के वर्क का रेफरेंस ले रहे हैं, तो आपको चौंकने की बात नहीं है इसमें, क्योंकि टी एस एलियट ऐसा करते रहते थे अपने वर्क्स के अंदर, पुराने वर्क्स का रेफरेंस लेते रहते थे। इस पोएम का फर्स्ट पार्ट यहीं पर खत्म होता है, सेकंड पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। वो यहाँ पर बोलते हैं, eyes I dare not meet in dreams in death's dream kingdom these do not appear. यहाँ पर टी एस एलियट बड़ी कमाल की बात कहते हैं कि मैं सोते हुए भी, मतलब ड्रीम्स के अंदर भी, मैं इतनी हिम्मत नहीं कर सकता कि मरने के बाद जब मैं उस डेथ के दूसरे किंगडम में जाऊँ तो वहाँ पर मुझे जो आँखें दिखती है मैं उनका सामना कर सकूँ, क्योंकि मैं बहुत खुद को छोटा फील करूँगा वहाँ पर। इसलिए एलियट यहाँ पर एक और लाइन बोलते हैं, sunlight on a broken column, मतलब उन आँखों की जो चमक होगी वो सनलाइट से कंपेयर कर रहे हैं यहाँ पर, और बोलते हैं कि वो भी मुझे ब्रोकन कॉलम में से दिखेगी। There is a tree swinging and voices are in the wind singing, more distant and more solemn than the fading star. पेड़ भी दिखता है टी एस एलियट को, वो बोलते हैं कि मुझे एक पेड़ भी दिखता है जो हवा से इधर उधर स्विंग कर रहा था, और हवा जब उसमें से चल रही थी तो एक आवाज़ भी आ रही थी, विंड की आवाज़ आ रही थी। जब पास होती है तो हवा में, आ, हवा से आवाज़ आती है पेड़ों के अंदर। लेकिन ये सब चीज़ें बहुत दूर है, बहुत दूर है, डाइंग स्टार से भी दूर है। फेडिंग स्टार जो है, यहाँ पर डाइंग स्टार को बोला गया है, उससे भी बहुत दूर है ये चीज़ें। यानी कहने का मतलब हॉलो मैन इन सब चीज़ों से बहुत दूर है। पर आगे टी एस एलियट बड़ी कमाल की बात बोलते हैं, वो बोलते हैं let me be so nearer in death's dream kingdom, let me also wear such deliberate disguise. इसका मतलब ये है कि हॉलो मैन को किस चीज़ से डर लगता है? जजमेंट डे से। लास्ट जो फाइनल जजमेंट डे होगा, जब भगवान जजमेंट डे के आप बारे में आपने सुना होगा, तो उस टाइम पर डेथ के ड्रीम किंगडम में पॉइंट यहाँ पर जाना नहीं चाहता। पॉइंट चाहता है कि अपने आप को वो डिस्गाइज कर ले, ऐसा वेश बदल ले ताकि उसको कोई पहचान ना सके कि वो एक हॉलो मैन है। उसको डिस्गाइज करने के लिए क्या करेगा? रैट का कोट पहन लेगा, मतलब चूहे का कोट पहन लेगा, चूहे की स्किन पहन लेगा या फिर काउ स्किन पहन लेगा। Cross steps in a field behaving as the wind behaves.
No nearer, not that final meeting in the twilight kingdom. Cross tabs का मतलब है कि जो पुतले होते हैं ना, खेतों में खड़े रहते हैं, वैसे खड़ा हो जाऊंगा, जैसे हवा चलेगी वैसे मैं हिलने लगूंगा, मेरे हाथ पैर हिलने लगेंगे। तो किसी भी तरीके से मैं जब डेथ के पास भी पहुंच जाऊंगा ना, मतलब मौत तो हर किसी को आनी है, मौत के किंगडम में भी पहुंच जाऊंगा ना, फाइनल जजमेंट डे आ जाएगा मौत के शैडोई किंगडम में, ट्वाइलाइट किंगडम का मतलब है शैडोई किंगडम में पहुंच जाऊंगा, तो उस वक्त भी फाइनल मीटिंग के टाइम पर भी मैं खुद को डिस्गाइज करने की कोशिश करूंगा, खुद को बचाने की कोशिश करूंगा। अब यहाँ पर T S Eliot अपनी तरफ से और सारे हॉलो मैन की तरफ से क्या कह रहे हैं, I am not prepared for the judgement day, मैं जजमेंट डे के लिए तैयार नहीं हूँ, इसलिए मैं खुद को बचाने की कोशिश करूँगा। सेकंड वाला सेक्शन खत्म होता है, तीसरे सेक्शन में यहाँ पर वो बोलते हैं this is the dead land, ये मरी हुई ज़मीन है, मरी हुई भूमि है, this is cactus land, इस ज़मीन पर तुम्हें कैक्टस के पौधे मिलेंगे बस, जो रेगिस्तान के अंदर पाए जाते हैं ना वैसे। Here the stone images are raised, यहाँ पर इस ज़मीन पर स्टोन की इमेजेस खड़ी की गई है, मतलब पत्थरों की मूर्तियाँ बनाई गई है इस ज़मीन पर। Here they receive the supplication of dead man's hand under the twinkle of a fading star. और यहाँ पर लोग जो हैं अपना सिर झुकाते हैं उन मूर्तियों के आगे, अपना सिर उन मूर्तियों के आगे झुकाते हैं और ऊपर वो फेडिंग स्टार सब कुछ देख रहा होता है, under the twinkle of a fading star. ठीक है, तो यहाँ पर उनके कहने का मतलब ये है कि इनकी प्रेयर्स भी जो है ना, वो वैसी प्रेयर्स नहीं है जो दिल में से निकलती है, आपकी सोल में से, लिविंग सोल में से निकलती है, सब दिखावटी है। आगे वाले लाइनों में बड़ी कमाल की बात कहते हैं T S Eliot, बोलते हैं कि ये जो जगह है यहाँ पर डेथ ही राजा है, मतलब यहाँ पर लोग उठते तो हैं, जिनके दिलों में प्यार तो है, लेकिन हम लोग उस प्यार को अपने लिप्स से कैसे जताते हैं? हम लोग रोज़ सुबह उठते हैं अकेले, एक दूसरे को किस करने के बजाय पत्थरों की प्रेयर्स के लिए अपने लिप्स का यूज़ करते हैं। अब यहाँ तक मैंने तीन सेक्शंस को डिस्कस किया है, बाकी के दो सेक्शंस हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये पोएम समझ में आई होगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो।